नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। कहते हैं कि राजनीति का मिजाज भी बड़ा अजीब होता है। यहाँ कब क्या हो जाए कहना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि जब सत्ता हाथ में रहती है तो पार्टी और नेताओं के लिए जयकारा लगाने वालों की भीड़ भगाने से भी नहीं भागती। लेकिन राजनीति में जब वक्त बुरा शुरू हो जाता है तो जयकारा लगाने वाले लोग बुलाने पर भी नहीं आते। इन दिनों Congress पार्टी का हाल भी कुछ ऐसा ही हुआ है। Congress पार्टी को चुनाव में जितनी BJP से हारने का डर नहीं है, उससे ज्यादा अपने बगावती लोगों से खौफ बना हुआ है, अपने दोस्त ही दुश्मन बन बैठे हैं। इनको सबसे ज्यादा खतरा अपनों से ही है। इतना ही नहीं, अब तो rahul Gandhi के करीबी भी उनसे दूरी बनाने लगे हैं और चुनाव से पहले Congress की टेंशन को बढ़ा दी है। हर तरफ से परेशान Congress पार्टी पर तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। Congress के लिए अपने ही क्यों बने खतरा? Haryana ने कैसे बदल दी पार्टी की हालात? किसने तोड़ा rahul Gandhi से अपना नाता? चुनाव से पहले Congress को दिल्ली में झटका क्यों? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है और Congress हाईकमान की टेंशन को भी बढ़ा दिया है। महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव के साथ 48 सीटों पर होने वाले उपचुनाव में Congress के सामने दोहरी चुनौती है। एक तो Congress को BJP का सामना करना है और दूसरा उसे इंडी गठबंधन के अंदर भी अपनी पोजीशन बचा कर रखनी है। ऐसे में कहा जा रहा है कि कम से कम 35 सीट ऐसी हैं जहां Congress पार्टी की हालत बहुत खराब है और जीतना बहुत ज्यादा मुश्किल है। वह इस खबर ने पार्टी नेताओं में भगदड़ भी मचा दिया है। Haryana और jammu रीजन में हार के बाद Congress की स्थिति एक बार फिर कमजोर होने लगी है। इन चुनाव में उसके आसपास अपने हालात मजबूत करने का अच्छा मौका भी होगा। हालांकि राज्यों में कई बार गठबंधन ही गले की फांस बन जाता है। गठबंधन के साथियों में वैचारिक मतभेद होने की वजह से भी Congress को नुकसान उठाना पड़ सकता है। आगामी विधानसभा चुनाव Congress के लिए महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि इससे न केवल BJP के मुकाबले सबसे पुरानी पार्टी की स्थिति का पता लगेगा, बल्कि गठबंधन के अंदर भी उसके दबदबे पर अच्छा खासा प्रभाव पड़ेगा। Haryana में हार का प्रभाव महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी के सीट बंटवारे में भी देखने को मिला। महाविकास अघाड़ी के घटक दल शिवसेना यानी कि यूबीटी और एनसीपी किसी भी स्थिति में Congress के साथ ज्यादा समझौता करने पर तैयार नहीं हुए। परिणाम ये हुआ कि कई सीटों पर गठबंधन के साथियों ने भी अपने प्रत्याशी उतार दिए। Congress 115 से 120 सीटों पर चुनाव लड़ने का लक्ष्य रखे हुई थी, लेकिन फैसला हुआ कि सभी घटक दल 90-90 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। इसके अलावा 18 सीटों पर अन्य सहयोगी दल चुनाव लड़ेंगे।
झारखंड में भी Congress की क्यों नहीं चली?
महाराष्ट्र के अलावा झारखंड में भी Congress को मन माफिक सीटें नहीं मिली। Congress 33 सीटों की मांग कर रही थी, लेकिन उसे 29 सीटें दी गई हैं। पिछले चुनाव में Congress ने 31 सीटों पर चुनाव लड़ा था। वहीं दो सीटों पर Congress और आरजेडी दोनों के प्रत्याशी मैदान में हैं।
इतना ही नहीं, Congress को अपने गठबंधन के साथी अखिलेश यादव से भी चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। उत्तर प्रदेश की नौ विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव के लिए समाजवादी पार्टी ने Congress को मौका देने से इनकार कर दिया। वहीं मध्य प्रदेश की बुधनी सीट पर भी समाजवादी पार्टी ने प्रत्याशी उतार दिया है। अखिलेश यादव महाराष्ट्र में भी कई सीटों पर प्रत्याशी उतारना चाहते हैं, जहां मुकाबला Congress से हो सकता है।
Congress से क्यों कन्नी काट रहे Rahul Gandhi के करीबी?
देश की राजनीति में अभी Congress का हाल बहुत बुरा है। BJP ने बीते 10-12 सालों में Congress की हालत इतनी पतली कर दी है कि छोटी-छोटी राजनीतिक पार्टियों भी Congress को आंखें दिखाना शुरू कर दी है। खासकर समाजवादी पार्टी और Aam Aadmi Party जैसे पार्टियां अब Congress से बराबर का सौदा करना चाहती हैं। अगर Congress जरा भी आनाकानी करती है तो फिर उसको उसके हाल पर छोड़ दिया जाता है। आपको बता दें कि साल 2014 में Congress की केंद्र से सत्ता जाते ही सबसे पहले Rahul Gandhi के युवा ब्रिगेड के नेताओं ने पार्टी छोड़ना शुरू कर दिया। जतिन प्रसाद, आरसीपी सिंह, ज्योतिरादित्य सिंधिया, ज्योति मिर्धा, सुष्मिता देव, मिलिंद देवड़ा और प्रियंका चतुर्वेदी जैसे अनेकों नाम हैं जिन्होंने Congress का साथ छोड़ दिया। यूपीए फर्स्ट और टू में इन नेताओं की तूती बोलती थी। कहा तो ये तक जाता है कि ये सारे नेता टीम राहुल के कोर सदस्य थे, लेकिन Congress की लगातार हो रही हार से घबराकर ये सारे नेता अपना भविष्य तलाशने दूसरी पार्टियों में पहुंच गए। Congress से हर वर्ग के नेताओं ने साथ छोड़ना शुरू कर दिया। जो बचे थे वो भी धीरे-धीरे साथ छोड़ते चले गए। इस बीच में Congress को कुछ राज्यों में जीत के तौर पर एनर्जी ड्रिंक मिलता रहा, लेकिन ये एनर्जी ड्रिंक भी ज्यादा दिनों तक किसी नेता को पार्टी में जोड़कर नहीं रख सका। हालांकि Congress ने सहयोगियों को साध कर देश के कुछ राज्यों में अपनी स्थिति काफी हद तक मजबूत की, लेकिन Congress पार्टी की एकला चलो और सहयोगी पार्टियों को तवज्जो नहीं देने पर भी इंडी गठबंधन के नेताओं में अब असंतोष का फिर से दौर शुरू हो गया है।
कैसे Haryana चुनाव ने Congress को कहीं का न छोड़ा?
Haryana विधानसभा चुनाव हार के बाद तो स्थिति और बिगड़ गई है। इंडी गठबंधन के नेताओं में Congress के जिद्दीपन से परेशानी होने लगी। इसी का परिणाम है कि मौजूदा महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव के साथ साथ यूपी की नौ विधानसभा सीटों पर Congress की स्थिति अच्छी नहीं मानी जा रही। यूपी में हो रहे उपचुनाव में तो सहयोगी सपा के साथ नहीं बनी तो लड़ने ही मना कर दिया, चाहे अखिलेश यादव हो या अरविंद केजरीवाल हो या फिर उद्धव ठाकरे, सभी को Congress के रवैये से परेशानी होनी शुरू हो गई। बता दें कि इंडिया गठबंधन के घटक दलों में शामिल Aam Aadmi Party के नेता अरविंद केजरीवाल महाराष्ट्र चुनाव प्रचार करेंगे, लेकिन वह Congress उम्मीदवारों के लिए नहीं बल्कि एनसीपी शरद पवार गुट और शिवसेना उद्धव ठाकरे के उम्मीदवारों के पक्ष में प्रचार करेंगे। यही हाल यूपी में अखिलेश यादव ने Congress का कर दिया है। यूपी की नौ सीटों पर हो रहे उपचुनाव में Congress तीन से चार सीटें मांग रही थी। कई दिनों तक इसको लेकर दोनों नेताओं में बातचीत नहीं हुई। ऐसे में देखना यह है कि क्या अरविंद केजरीवाल, अखिलेश यादव और तेजस्वी यादव झारखंड और महाराष्ट्र में इंडी गठबंधन के उम्मीदवारों के लिए वोट मांगेंगे।
दिल्ली में Congress पार्टी को किसने दिया बड़ा झटका?
दिल्ली में Congress पार्टी को बड़ा झटका लगा है। पूर्व विधायक और Congress नेता चौधरी मतीन अहमद के बेटे जुबैर अहमद और उनकी पत्नी शगुफ्ता चौधरी Aam Aadmi Party में शामिल हो गए। दोनों अरविंद केजरीवाल की मौजूदगी में Aam Aadmi Party में शामिल हुए। जुबैर अहमद बाबरपुर के जिलाध्यक्ष रहे हैं तो उनकी पत्नी शगुफ्ता चौधरी Congress से पार्षद। दिल्ली में अगले साल की शुरुआत में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। सत्ताधारी Aam Aadmi Party अभी से तैयारियों में जुट गई है। पार्टी उन इलाकों में अपने कुनबे को भी बढ़ाने में जुटी हुई है जहां उसे खुद को पहले से और मजबूत करना है। चौधरी मतीन अहमद की गिनती दिल्ली Congress के बड़े नेताओं में होती रही है। सीलमपुर इलाके से विधायक भी रह चुके हैं। अब उनका परिवार Congress को छोड़कर आप में शामिल हो गया है। चौधरी मतीन अहमद उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2015 तक सीलमपुर सीट से विधायक रहे हैं। अब उनके बेटे Aam Aadmi Party में शामिल हो जाने के बाद इस बात की अटकलें लगाई जा रही हैं कि Aam Aadmi Party सीलमपुर सीट से जुबैर अहमद को उम्मीदवार बना सकती है। ये वो सीट है जहां अच्छी खासी तादाद में मुस्लिम वोटर है। इस क्षेत्र में Aam Aadmi Party को एक ऐसे चेहरे की जरूरत थी।
कौन है Congress के स्लीपर सेल टाइप नेता?
Congress को अपने ही लोगों से नुकसान होने लगा है, खासकर उन लोगों से जो पार्टी के सीनियर नेताओं के कहने पर गुप्त तरीके से पार्टी का काम कर रहे होते हैं, बिल्कुल स्लीपर सेल की तरह। ये नेता जमीनी राजनीति से दूरी बरतते हुए नई दिल्ली में सालों साल कैंप किए रहते हैं। इन्हीं नेताओं के जिम्मे टिकटों के बंटवारे और गठबंधन में हिस्सेदारी की बात सामने आती है। गुप्त तरीके से काम कर रहे इन नेताओं ने Congress का बंटाधार करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। पार्टी के जमीनी कार्यकर्ता की अनदेखी कर अचानक से नेताओं को टिकट थमा दिया। हाल ही में कुछ घटनाएं इन्हीं बातों को रेखांकित करती है। पार्टी से छतरपुर से राधा कृष्ण किशोर को टिकट देने का फैसला किया और इसके एक दिन पहले ही उन्हें Congress की सदस्यता दिलाई गई। तमाम गतिविधियां पीछे दिल्ली के सीनियर नेताओं का हाथ रहता है। दिल्ली के यही नेता दूसरे दलों से उम्मीदवारों का आयात करते हैं और उन्हें टिकट की गारंटी भी दिलाते हैं। इन नेताओं की इतनी अधिक चलती है कि धरातल पर काम करने वाले लोगों की कई बार पूछ तक नहीं होती। इन नेताओं की बदौलत कुछ लोगों को बार-बार टिकट मिल जाता है, भले ही वो हर बार हार का मुंह देख रहे हो। इस तरह के उम्मीदवारों के कई उदाहरण झारखंड में पड़े हैं जो बार-बार हारने के बाद भी उम्मीदवार बन जाते हैं, कभी लोकसभा से तो कभी विधानसभा से। ऐसे उम्मीदवारों को सीट बदलने का भी मौका नई दिल्ली के ऐसे ही सूत्रों के माध्यम से मिलता है। वहीं ऐसे नेताओं की केंद्रीय कोर टीम में अच्छी पकड़ रहती है और लगातार दिल्ली की गतिविधियों में शामिल रहने का उन्हें फायदा मिलता रहता है। सुलगता सवाल में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।